आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम मलेरिया की बात करेंगे। बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशखबरी है, क्योंकि मलेरिया की पहली मैक्स वैक्सीन जो है वो आ गई है, Mosquirix first malaria vaccine. WHO ने इसको बैक किया। बात करेंगे इसकी। चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, ये हमारा ऑफिशियल पेज है, आप इस पर ज़रूर आएँ और यहाँ पे आपको सारी अपडेट्स मिल जाएंगी। तो mosquirix क्या है? R T S S A S O zero one R T S dot S, इसका नाम है mosquirix. इसको डब्ल्यू एच ओ ने एंडोर्स किया वेंसडे को, 6 अक्टूबर। ये पहली और अभी तक इकलौती मलेरिया की वैक्सीन है जो मलेरिया को काफ़ी कम कर देती है, रिड्यूस कर देती है। मलेरिया एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज होता है, आपको पता ही है। और एक छोटे से बच्चे को, अफ्रीकन बच्चे को, एक गांव में हमने ये वैक्सीन लगाई और काम किया। तो वैक्सीन जो जो वैक्सीन है उसने पी फैल्सीपेरम, जो कि सबसे डेडली मलेरिया पैरासाइट होता है, जो कि अफ्रीका में होता है, उसके खिलाफ इसने काम किया। बच्चों को 4 डोजेस लेनी है और वैक्सीन जो है वो हर 10 में से 4 केसेस को over a 4 year period prevent करेगी। अब ये पहली malaria vaccine है जिसने क्लिनिकल डेवलपमेंट प्रोसेस जो है वो पूरा किया। फर्स्ट malaria vaccine है जिसको 3 मिनिस्ट्रीज ऑफ हेल्थ ने इंट्रोड्यूस किया चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के तहत। 8 लाख से ज्यादा बच्चों को यह वैक्सीन दी गई, घाना, केन्या और मालावी में उनको वैक्सीनेट किया गया और देखा कि भाई प्रोटेक्शन तो काफी ज्यादा है। इससे पहले हम आगे बढ़े दोस्तों, हमारे शानदार Courses आते हैं, आप इन Courses को जरूर अवेल करें। मलेरिया की अगर बात करें तो मलेरिया होता क्या है? ये मच्छर के काटने से होता है। मलेरिया, डेंगू ये बहुत खतरनाक है। मुझे भी डेंगू हुआ था दोस्तों, हालत खराब हो जाती है, बैंड बज जाती है, कसम से बता रहा हूँ। और ये गर्मी गर्मी नहीं, लेकिन हाँ अभी ये मलेरिया का और डेंगू का सीजन चल ही रहा है। बरसात के सीजन में ज़्यादा होता है क्योंकि लार्वा वहाँ पे ज़्यादा पनपता है। एनाफ्लीज mosquito जो है, जो फीमेल mosquito होती है, उसके काटने से मलेरिया होता है। It is actually caused by a parasite. तो जो भी इन्फेक्टेड mosquito है वो अगर आपको काट लेगा, आपको मलेरिया हो जाएगा। अब अगर आपको मलेरिया होता है तो आपको बहुत तेज बुखार आएगा, बहुत तेज, और आपकी पूरी बॉडी जो है वो कांपने लगेगी, बहुत सर दर्द रहता है, डायरिया, पेट में दर्द, मसल में दर्द, पूरी बॉडी पेन, सांस लेने में प्रॉब्लम, दिक्कत होती है।
ये चीज है। लिवर में सूजन आ जाती है, ब्लड स्ट्रीम मतलब मुश्किल रहता है, पूरे आपके रेड ब्लड सेल्स को इन्फेक्ट कर देगा, इससे डेथ भी हो सकती है। Malaria is life threatening disease. Malaria and dengue, dengue both. Dengue में भी प्लेटलेट्स आपकी बहुत तेजी से गिरती है। तो ये आपके ट्रॉपिकल कंट्रीज में सब सहारन अफ्रीका हो गया, साउथ और साउथ ईस्ट एशिया हो गया जहाँ पे बारिश खूब होती है, पैसिफिक आइलैंड्स हो गया, Central America, northern South America हो गया, यहाँ पे आपको मलेरिया जो है वो काफी देखने को मिलेगा। ये चीज है। अब अभी तक इसकी वैक्सीन नहीं थी, मलेरिया अपने आप ही ठीक होता है। जिसकी वैक्सीन नहीं होती है वो जैसे आपको किसी वायरस ने या किसी भी पैरासाइट ने, मान लीजिए कि कोई भी वायरस आपके अंदर आया, अब उसके बाद आपको वो तुरंत इन्फेक्ट करेगा, उसके बाद फिर एंटीबॉडीज बनना शुरू हो गया, आपका इम्यून सिस्टम पता लगाएगा कि किस तरीके का प्रोटीन रिलीज किया जाए, किस तरीके की एंटीबॉडी बनाई जाए, उसमें टाइम लगता है। तो जब वो एंटीबॉडी बनना शुरू होंगी तो फिर उसको खत्म करेगा वो, ठीक है। इसीलिए जब एक बार वायरस हो जाता है दोबारा वायरस होता नहीं है, मतलब वो सेम वायरस नहीं होगा, क्योंकि आपकी बॉडी को पता है कि अच्छा अब इस तरीके का अगर पैरासाइट अटैक करेगा तो हमको क्या करना है। ये चीज है। मलेरिया के काफी सीरियस कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। अफ्रीका में तो बच्चों, बच्चे काफी मरते हैं मलेरिया से। सेरेब्रल मलेरिया होता है, स्मॉल स्मॉल क्लॉट्स बन जाते हैं आपके ब्रेन में, बहुत मुश्किल होती है और ब्रेन डैमेज हो सकता है। ब्रीदिंग प्रॉब्लम तो होती ही है, ऑर्गन फेलियर हो सकता है, आपको कोई भी ऑर्गन फेल हो सकता है, आपकी किडनी या लिवर को डैमेज कर सकता है। एनीमिया वही है कि रेड ब्लड सेल्स को ये इफेक्ट करता है, जिसकी वजह से खून की कमी हो जाती है। जैसे प्लेटलेट्स, डेंगू में भी प्लेटलेट्स बहुत तेजी से गिरती है। मेरी भी दोस्तों पच्चीस हजार तक आ गई थी, वो डेढ़ लाख से गिर, डेढ़ से दो लाख से गिर के सीधा पच्चीस हजार पे। लो ब्लड शुगर, दिक्कत होती है। तो अब इसको प्रिवेंट कैसे करें? अब प्रिवेंट करने के लिए सबसे बेस्ट तो यही है कि वैक्सीन लगाओ, लेकिन अभी तक मलेरिया की वैक्सीन आई नहीं थी, तो ये बहुत हिस्टोरिक है कि जो मलेरिया के वैक्सीन आ गया, मलेरिया के वैक्सीन लगाई जाएगी और हर देश मलेरिया फ्री हो सकता है, ये बहुत बड़ी बात है। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आपको वैक्सीन नहीं लगी है तो आप वही है कि मच्छर के काटने से बचें, अपने स्किन को कवर करके रखें, जहां पे स्पेशली आपको लगता है कि यहाँ पे मच्छर काटेंगे तो वहां पे तो और अच्छे से कवर करके रखें। अपने क्लोथ्स में रेपेलेंट, mosquito repellent लगा के रखें, वो ओडोमॉस और बाकी सारी चीजें जो होती है, परमेथ्रिन बेसिकली, जो भी कोई भी स्प्रे खरीद लीजिए जिसमें परमेथ्रिन हो। मच्छरदानी लगा के बेस्ट, मच्छरदानी से अच्छा कुछ होता ही नहीं है। कमरे में मच्छरदानी लगा लीजिए, मजा आ जाएगी। अब कुछ लोग बोलते हैं बड़ी घुटन होती है, यार घुटन नहीं, एक हफ्ते लगा के देखो आदत पड़ जाएगी। हाँ गर्मी लगती है, ये बात सही है, अगर एसी है तब तो ठीक है, एसी नहीं है तब तो मुश्किल है। वैसे भी एसी के अंदर मच्छर नहीं आते इतने, आते ही नहीं है, मतलब इतने क्या। और सबसे बेस्ट है वैक्सीन, तो वैक्सीन अगर आप लगा लो तो उससे अच्छा कुछ है ही नहीं।
तो वही है कि भाई स्ट्रैटेजिक डिलीवरी ऑफ वैक्सीन जो है, अभी high transmission malaria transmission season है और अब मलेरिया फैल भी रहा है, डेंगू भी फैल रहा है, तो अब ये वैक्सीन बहुत ज़्यादा काम करेगी। ग्लोबल बर्डन आप देख सकते हैं, मैंने बताया कि malaria is a life threatening disease, इससे आपकी जान भी जा सकती है। और 2019 में आप देख सकते हैं कि 2 करोड़ के करीब केसेस मिले थे और लगभग 4 लाख के करीब डेथ्स हुई हैं। हर साल मलेरिया से 4 लाख लोग मर जाते हैं और जो 5 साल से कम बच्चे हैं वो दे आर मोस्ट वल्नरेबल। 2009 में जो 67, 2019 में जो 67% यानी कि 2,74,000 डेथ जो है वो बच्चों की हुई थी जो 5 साल से कम थे। तो भारत में भी अच्छे खासे केसेस मिलते, 56 लाख केसेस 2019 में मिले थे। अब डब्ल्यू एच ओ ने यही बोला है कि भाई देखो इसमें आपको वैक्सीन लगानी है, इससे मलेरिया कंट्रोल होगा और पी फैल्सीपेरम इसमें पी फैल्सीपेरम जो है इसे प्रिवेंट हो जाएगा। साथ ही साथ जो मलेरिया है कैसे उसको, जो ये वैक्सीन है इसको कैसे देनी है, 4 डोजेस देनी है। जो बच्चे हैं उनको 4 डोजेस देनी है और उसके बाद एंटीबॉडीज बनना शुरू होंगी। अब इसमें फंड कैसे किया जाएगा? ग्लोबल हेल्थ कम्युनिटी, भाई वैक्सीन तो आ गई है लेकिन इसको पूरी दुनिया में जहां पे मलेरिया ज़्यादा है वहां पे भेजना भी तो है। अब उन देशों देशों के पास इतना पैसा होगा नहीं, तो इसके इसको फंड कैसे किया जाएगा, कैसे ये वैक्सीन भेजी जाएंगी, ये भी एक बहुत बड़ा डिसीजन है, तो ये देखना पड़ेगा। उसके बाद ये आप देख सकते हैं कि 2019 में 27 देश जो हैं उन्होंने बहुत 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 कम मलेरिया के केसेस रिपोर्ट किए थे और ये 11 देश जो हैं they have been certified by W H O as malaria free. इसमें कौन कौन है? UAE, Morocco, Turkmenistan, Armenia, Sri Lanka, Kyrgyzstan, Paraguay, Uzbekistan, Algeria, Argentina, El Salvador. और डब्ल्यू एच ओ ने यह भी बोला है कि एक हिस्टोरिक मोमेंट है। टेड्रोस अधानोम ने बोला है कि भाई एक हिस्टोरिक मोमेंट है। हिस्टोरिक मोमेंट तो है, इतनी बड़ी बीमारी को मात देने जा रहे हैं हम। और अब ज़्यादातर वैसे आपको बता दूं कि ट्रायल कंपनी जो ट्रायल्स हैं वो तो सब अफ्रीका में ही हुए और इसमें 2 बिलियन डॉलर की फंडिंग चाहिए, मतलब इतना पैसा आपको चाहिए। तो अब यही है कि अगर पूरी दुनिया से मलेरिया को मिटाना है तो आपको इतना पैसा देना पड़ेगा। अब देखेंगे कैसे क्या होता है। फिलहाल बड़ी खबर ये है कि मलेरिया की वैक्सीन आ गई है और ये बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.